Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. Bitcoin के प्राइस में बड़ा पंप होने वाला है। किस बेस पे ये चीज मैं आप लोगों को बोल रहा हूं, इस बारे में आज के वीडियो में बात करेंगे। ice नेटवर्क के kyc2 के बारे में कई सारे लोगों के क्वेश्चंस थे, तो मैं एक बार आप लोगों को क्विकली अपडेट कर रहा हूं कि किस तरीके से वो होती है, अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं करी है तो। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज अपडेट्स है जिसको आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले चलेंगे एक बार क्रिप्टो एनालिसिस के वेबसाइट पे मार्केट का जायजा लेने के लिए। तो मार्केट कैप 0.16% अप है, वॉल्यूम के बारे में बात करेंगे 7.4% अप है। इनफ्लो के दो बड़े डेटा आए हैं यहाँ पे। अगर आज के बारे में बात करते हैं तो दो बड़े डेटा आए हैं, 1861 बीटीसी का और एक 3404 बीटीसी का यहाँ पे। इसके अलावा fear and greed index greed में 62 में, पिछले अगर एक घंटे के आप सेंटिमेंट्स के बारे में बात करेंगे तो वो स्ट्रॉन्ग सेल की तरफ है। हीट मैप के बारे में बात करेंगे तो बीटीसी 0.11% अप और इथीरियम 0.99% अप यहाँ पे दिखाई दे रहा है। पर ऑल्ट कॉइन्स के बारे में अगर आप बात करें तो ज्यादातर ही बहुत हल्के फुल्के डिप में नजर आ रहे हैं। bitcoin के बारे में गाइस अगर बात करें तो जब ये वीडियो बना रहा हूं मैं, bitcoin का प्राइस है 42,646। कल के दिन में एक सडन यहां पे एक हमें पंप डंप देखने को मिला, डंप पंप बोलेंगे, पहले डंप हुआ ये आप देखने, 15 मिनट के अंदर ये कैंडल बनी यहाँ पे पूरी की पूरी रेड जो bitcoin को 42,000 पे लेके गई, पर उसके बाद bitcoin के प्राइस ने रिकवरी कर ली यहाँ से और फिर से हम लोग 43,000 के लेवल पे भी यहाँ पे गए। इसके पीछे का जो रीजन था वो ग्रे स्केल का हर थोड़े टाइम बाद आ जा रहा है कि ग्रे स्केल bitcoin को मूव कर रहा है कॉइन बेस के ऊपर, उसकी वजह से एक पैनिक मोमेंट मिल रहा है। तो कल भी यही हुआ, ग्रे स्केल ने 9000, तकरीबन 9000 bitcoin को मूव किया कॉइन बेस के ऊपर। जैसे ही न्यूज अपडेट आया मार्केट में सडन डंप आया, बाद में इसके बाद वहां से हम लोगों को रिकवरी देखने को मिल गई। अब ग्रे स्केल क्यों एग्जैक्टली ट्रांसफर कर रहा है कॉइन बेस के ऊपर, सेल करने के लिए कर रहा है या फिर बैलेंसिंग के लिए कर रहा है, फिलहाल इस बारे में कोई भी अपडेट नहीं है, पर ये एक रीजन था जिस वजह से हमें एक सडन यहां पे डंप देखने को मिला। bitcoin की करंट बात करेंगे तो जो इंपॉर्टेंट उसका एरिया रहा है जहां से उसे बार-बार रिजेक्शन मिला है, उसी जगह के अंदर अगर आप देखें तो bitcoin यहाँ पे चल रहा है। अगर हम लोग वन डे कैंडल करें तो हमें बहुत क्लियर कट जो है यहाँ पे समझ में आ जाता है, जहां पे सपोर्ट हमारे पास 41,700 में बैठा और जो रेजिस्टेंस के बारे में बात करेंगे वो चौवालीस हजार दो सौ सत्तर, दो सौ अस्सी के नियर अबाउट बैठा है, जहां पे अगर आप देखें तो पिछले 4-5 दिनों से हम लोग उस लेवल पे भी गए नहीं है यहाँ पे। पर मेरा मानना है यहाँ पे कि bitcoin के प्राइस में बहुत जल्दी एक बड़ा पंप आप लोगों को देखने को मिलेगा और उसके बाद शायद bitcoin हमें दोबारा हमारे हाथ में यहाँ पे इस प्राइस में भी ना आए, जहां पे ऑलरेडी मुझे पता है कि प्राइस बहुत हाई है यहाँ पे। तो अगर आप बाय करना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से यहाँ पे एक बाइंग करी जा सकती है। अगेन पार्ट्स में बाइंग करनी है।
मेरा क्या प्लान है, मैंने आप लोगों को पहले भी कई वीडियो में बताया, तो लोग अभी भी जो पैनिक में है ना bitcoin के प्राइस को लेके, मुझे नहीं लगता किसी को भी पैनिक करने की जरूरत है, क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट जिनके बारे में भी डिस्कस करेंगे उनकी वजह से कभी भी बड़ा मोमेंट आपको bitcoin के प्राइस में देखने को मिल सकता है। यहाँ पे थोड़ी देर बाद हम लोग चार्ट में आएंगे, पहले वो अपडेट्स को यहाँ पे कवर करते हैं। हम लोगों ने ग्रे स्केल की ऑलरेडी बात कर ली। यहाँ पे जो bitcoin का स्पॉट ईटीएफ आया है तीन दिन के अंदर दस बिलियन डॉलर की, फिर से बोल रहा हूं मैं, दस बिलियन डॉलर की ट्रेड हुई है वहां पे। अब आप बोलेंगे यार आप दस बिलियन डॉलर की इतनी सबकी बात कर दो, पर हमें क्या, हमें तो खाली bitcoin के प्राइस से यहां पे फर्क पड़ता है। बिल्कुल सही बात है, अभी डिस्कस करते हैं उसको। अपडेट पुराना है ये, जब दो दिन का स्पॉट ईटीएफ खुला था उसके बाद तो मार्केट बंद हो गया, तो उन दो दिन में ब्लैक रॉक जो पब्लिक bitcoin होल्डर है उनमें टॉप 15 में आ गया। आप समझो सिर्फ दो दिन में ब्लैक रॉक टॉप 15 में आ गया यहाँ पे। अगेन आप बोलोगे भाई ब्लैक रॉक टॉप 15 में आ गया, हम क्या करें, <laughs> पर प्राइस में तो आप लोगों को मूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा है। वो इसलिए नहीं मिल रहा है कि बाइंग अभी भी ओटीसी डेस्क के थ्रू हो रही है, पर जैसे ही आप समझो ये ओटीसी डेस्क की सप्लाई खत्म हुई तो जितनी bitcoin बाय करनी है ना वो मार्केट से उठने शुरू होंगे, और जब एक बार वो उठने शुरू हुए वहां से आप लोगों को bitcoin जहां दिख रहा है वहां पे दिखेगा ही नहीं। उस चीज के लिए जरूर हो सकता है कि एक मार्केट में आप लोगों को क्रैश होता हुआ देखने को मिले, जहां पे जो ये इंस्टीट्यूशंस हैं जब ओटीसी की सप्लाई खत्म हो जाएगी वो टाइम पे ये लोग अपनी वहां पे बाइंग बना सकते हैं। पर हो सकता है कि उससे पहले ये बोले नहीं यार हमें नहीं फर्क पड़ता भाई अड़तीस तीस हजार पे bitcoin है या नहीं है, हमें तो अभी खरीदना है। अगर वो कहानी आ गई तो शायद जहां से bitcoin है यहीं से ऊपर की तरफ लेने लग जाए। इस वजह से मैंने आप लोगों को बोला कि अगर एक बाइंग बनानी है तो आप यहां पे बना सकते हैं। प्राइस पंप ना होने के पीछे का रीजन है कि अभी भी मार्केट से चीजें उठाई नहीं जा रही हैं। अब वो एग्जैक्टली कब उठेंगी उसमें थोड़ा सा टाइम यहां पे लग सकता है। डेली अगर आप बात करते हैं तो 900 bitcoin जो है वो सर्कुलेशन में मार्केट में आते हैं यहाँ पे। और अगर आप ये बोलो कि डेली, खाली मैं रिटेल इन्वेस्टर की तो बात ही छोड़ रहा हूं, खाली ये जो ईटीएफ जो इंस्टीट्यूशंस लेके आए हैं, ये जो bitcoin खरीद रहे हैं ये उससे भी ज्यादा है। तो आप समझो जितने मार्केट में आने वाले हैं, एक टाइम ऐसा आएगा थोड़े टाइम बाद जब वो सप्लाई ही खत्म हो जाएगी, मार्केट में कुछ होगा ही नहीं खरीदने के लिए। वो टाइम पे आप समझो bitcoin की लिमिटेड सप्लाई होने की वजह से, लिमिटेड आता है मार्केट में, तो उस वजह से एकदम से इसका जो प्राइस है वो शूट होगा। टाइम जरूर लग सकता है और उस बीच में यह भी हो सकता है कि इंस्टीट्यूशन, जो मैंने पहले भी बोला, एक क्रैश आपको विक बनती हुई यहां पे दिखे सडनली, और जहां से मार्केट में पैनिक मचे कि नहीं यार ईटीएफ सक्सेसफुल हुआ नहीं है और ये आपके सारे bitcoin खरीद लेंगे।
मैं ट्विटर पे भी ये चीज़ बोल चुका हूँ, आप लोगों को वीडियो में भी पहले भी बोल चुका हूँ कि अगर bitcoin आपके पास है, किसी भी हालत में निकालिएगा मत, चाहे कुछ भी नेगेटिव यहाँ पे अपडेट क्यों ना आ जाए, क्योंकि वो अपडेट को लेके आया जाएगा खाली पैनिक मचाने के लिए यहाँ पे। क्यों? क्योंकि उनको bitcoin खरीदने होंगे सस्ते में, जब मार्केट में अवेलेबल ही नहीं है तो फट फैला के यहाँ पे लेके आया जा सकता है। पर इन शॉर्ट भले ही bitcoin यहाँ पे बत्तीस हजार में आता हुआ दिखाई दे, अड़तीस हजार में आता हुआ दिखाई दे, चालीस हजार में आता हुआ दिखाई दे, बाइंग करनी है। पर सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये लास्ट आपका जो है डिप यहाँ बनने वाली है और इसके बाद आपको जो बुल रन की शुरुआत है वो वहां पे होती हुई दिखेगी। और उसके बाद bitcoin आने वाले आपको दो साल तक जिस लेवल पे हम लोग हैं उस लेवल पे शायद आपको देखने को नहीं मिलेगा। पर उसके बाद जब दोबारा क्रैश होगा, चीजें होंगी, वो टाइम पे हो सकता है हम लोग यहाँ पे। पर वो टाइम पे जो नए लोग आएंगे मार्केट में 2025-26 में, वो आप लोगों को देख के बोलेंगे यार आप अच्छा उस टाइम पे थे, यार वो टाइम पे तो चालीस हजार पे bitcoin था। अब आप बोलेंगे नहीं यार हम लोग चालीस हजार पे bitcoin था, पर हम लोग वो टाइम पे बाई नहीं कर रहे थे क्योंकि हम लोग परफेक्ट अपॉर्चुनिटी का वेट कर रहे थे। तो देखो परफेक्ट अपॉर्चुनिटी यहाँ पे कभी नहीं आने वाली है, जहां पे मिल रहा है वो ले लो। अगर bitcoin की बात आप करो, बाकी ऑल्ट कॉइन्स की बात करो तो वो अलग है, वो पंप डंप होते रहेंगे, सौ परसेंट भी कई बार हो जाते हैं, ज्यादा भी हो जाते हैं, पर उसकी बात नहीं करते। पर bitcoin की बात करें तो जिस प्राइस पे है थोड़ा थोड़ा बाय करो। आज आप लोगों को लग रहा है हजार, हजार रुपए, दो हजार रुपए, पांच हजार रुपए, दस हजार रुपए के bitcoin से क्या हो जाएगा, ज्यादा से ज्यादा कितना बढ़ जाएगा, पर आप ट्रस्ट मी, आज आप ये जो बाइंग करने वाले हो ना, कुछ सालों बाद आप लोगों को याद आएगा कि यार इतनी बाइंग कर ली ना, इससे हमें इतना प्रॉफिट देखने को मिला है, अगर ढंग से बाइंग कर ली होती तो पता नहीं यहाँ पे क्या हो जाता। परफेक्ट प्राइसिंग कितना गिरेगा यहाँ पे, नीचे आएगा, करेक्शन लेगा, देखो वो अलग बात है, वो जब आएगा तब बात करेंगे, पर थोड़ा थोड़ा बाइंग मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे करते रहनी चाहिए आप लोगों को। ये जो सेम मैंने आप लोगों को कैलकुलेशन बताई है, इन्वेस्ट आंसर ने इसी चीज को यहाँ पे स्पेसिफाई करा और इसी चीज और यही जो इन्होंने इसको स्पेसिफाई करा इसी चीज के बेस पे मैं आप लोगों को यहाँ पे बोल रहा हूँ। तो इनके अकॉर्डिंग इन्होंने ये बोला है कि जो 900 bitcoin जो है वो मार्केट में आते हैं डेली की अगर आप बात करते हैं तो 900 bitcoin जो है वो इश्यूज होते हैं। इसमें से शुरू के दो दिन में ही ब्लैक रॉक ने खाली साढ़े ग्यारह हजार bitcoin यहाँ पे सप्लाई से उठाए हैं। अगर आप ये पूरी कैलकुलेशन देखते हो सारे इंस्टीट्यूशंस का मिला के, तो डेली की लगभग इन्हें तेईस हजार bitcoin की जरूरत पड़ने वाली है, जबकि मार्केट के अंदर खाली 900 bitcoin अवेलेबल है। अब ये कहां से खरीदेंगे? खरीदना तो है, अब वो खरीदेंगे कहां से? अब जब वो खरीदने पे आएंगे ना अपने, तो इसका प्राइस आपको शूट होता हुआ देखने को मिल जाएगा। इस वजह से थंबनेल पे जो टेक्स्ट लिखा हुआ है कि जल्दी ही आपको बड़ा मूव यहां पे होता हुआ bitcoin के प्राइस में देखने को मिलेगा। तो ये तो थी मार्केट से रिलेटेड अपडेट। अब आ जाते हैं एक बार ice नेटवर्क पे केवाईसी के बारे में कई लोगों के क्वेश्चंस हैं और मुझे नहीं पता कि क्यों केवाईसी टू नहीं हो रही है। यहाँ पे बहुत ही सिंपल स्टेप है केवाईसी टू करने का।
अगर आपने KYC2 नहीं करा हुआ है तो जब आप ऐप पे जाते हैं, KYC2 करने जाते हैं, तो आपको ये स्क्रीन यहाँ पे दिखाई देगी। देखो स्क्रीन में क्या लिखा हुआ है, आपको सबसे पहले ice ब्लॉकचेन को ट्विटर पे खोलना है। हम लोगों ने ट्विटर पे खोल लिया। जो पिन वाला ट्वीट है, जो फर्स्ट ट्वीट है, इस पे जाना है आपको। फर्स्ट पिन ट्वीट पे आप लोगों को जाना है। इसके बाद ये जो पिन वाला ट्वीट है, इस ट्वीट को नीचे आना है आपको, और नीचे आने के बाद जब आप ये रीट्वीट के बटन पे यहाँ पे करते हो तो इसको कोट करना है आपको, और जब आप कोट पे क्लिक करते हो तो उस कोट पे ये जो टेक्स्ट है, इस टेक्स्ट को कॉपी करना है और उसे डाल देना है, और यहां से आप लोगों को क्या कर देना है, उसको पोस्ट कर देना है। जब आप वो यहां से पोस्ट कर देते हो उसके बाद आपको यहां पे कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है और आप लोगों को ये बोल देना है कि हाँ मैंने वो पोस्ट वहां पे कर दिया है, that's it, कहानी हो गई आप लोगों की यहां पे खत्म। तो ये है सिंपल KYC यहाँ पे टू जो इनका वेरिफिकेशन है। इसके अलावा आप ice को यहाँ पे फॉलो भी कर लेना जहां से सारे अपडेट्स आपको मिल सके। तो 19 तारीख को यानी कि 17 तारीख है आज, परसों के दिन आपको OKX पे लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। कई लोगों के क्वेश्चन OKX को लेके भी आ रहे हैं कि नहीं है तो भाई कुछ मत करो, मेटामास्क का एड्रेस डाल दो। कैसे डालना है मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में बताया हुआ है। इसको मेटामास्क पे या फिर ट्रस्ट वॉलेट पे बाइनेंस स्मार्ट चेन का एड्रेस डाल दो और पड़े रहने दो, वहां पे मत बेचो। आने वाले टाइम में जब ये किसी दूसरे एक्सचेंज पे आएंगे तो वहां पे उन्हें बेच देना। और, और अगर आप लोगों को पैनकेक स्वैप के ऊपर भी अगर स्वैप का ऑप्शन या फिर मेटामास्क में स्वैप का ऑप्शन मिले तो वहां पे उसे निकाल देना, और कुछ भी ना मिले तो मेटामास्क पे पड़े रहने दो, जब किसी दूसरे एक्सचेंज पे आएगा तब आप इसको निकाल लेना। तो I hope अभी सारी चीजें क्लियर होंगी। एक और बात, आखिरी चीज यहाँ पे वो ये है कि आपके वॉलेट में जितने भी ice टोकन है उसके 10% आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं अक्टूबर तक। तो ये मत सोचना पूरे के पूरे मिल जाएंगे, टेन टेन परसेंट का डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट होगा जब तक इनका मेन नेट जो है वो यहाँ पे लॉन्च नहीं हो जाता है। तो, तो ये था गाइस हमारा आज का वीडियो। और ice का मुझे लगता है अब सारे के सारे डाउट आपके यहाँ पे क्लियर हो गए। अभी भी कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग उसको भी यहाँ पे कवर कर लेंगे। ये था गाइस हमारा आज का वीडियो। पसंद आया आपको इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं फर्स्ट टाइम वीडियो देखें जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और रेगुलर अपडेट्स के लिए जहां पे सबसे पहले आपको सारी चीजें मिल सके, टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन किया जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है, अदरवाइज किसी स्कैमर के चैनल पे ऐड होंगे और फालतू में कोई स्कैम आप लोगों के साथ वहां पे हो जाएगा। Thank you friends.